नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
नमस्कार, मैं हूं Anil Pandey. S W twenty four news Madhyapradesh के नेताजी हाजिर हो कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हम स्वागत करते हैं। इस समय हम नेताजी हाजिर हो पर विशेष चर्चा करने जा रहे हैं khargone मेडिकल काॅलेज की जिला मुख्यालय पर स्थापना को लेकर। कार्यक्रम में हमारे आज के मेहमान हैं रोटरी क्लब खरगोन के अध्यक्ष अनिल रघुवंशी जी, साथ में राजू चावला जी जो कि खालसा की फौज के सेवादार हैं और कोरोना काल में दोनों ही शख्सियत अपनी अपनी अहम भूमिका निभा रही हैं। हम दोनों अतिथियों का आज के कार्यक्रम में स्वागत करते हैं। अनिल जी, मैं सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूँगा कि रोटरी क्लब कोरोना के एक बहुत बड़ा पेंडेमिक अभी इस समय चल रहा है और उसको लेकर के आम जनता, जो गरीब जनता क्षेत्र की, काफ़ी बदहाल है। बीमारी में अभी तो आयुष्मान योजना का की घोषणा हो गई है, कार्ड पर उपचार हो सकेगा, लेकिन पहले काफ़ी महंगा इलाज, दवाइयों की कमी, इसको लेकर के पूरी तरह से आर्थिक रूप से बर्बाद हो चुके परिवार, उसके बाद कईयों के तो हमने ये स्थिति देखी है कि शमशान में उनके पास लकड़ियों की व्यवस्था नहीं रही। इस स्थिति में रोटरी क्लब क्या भूमिका निभा रही है?
देखिए, रोटरी क्लब ओवरऑल तो इंटरनेशनल क्लब है, तो इंटरनेशनल क्लब होने के कारण और खरगोन में भी काफ़ी अच्छे से भूमिकाएं निभा रहा है। रोटरी क्लब ने जैसे जिला अस्पताल में अपने पल्स ऑक्सीमीटर दिए हैं और जो क्वारंटाइन, होम क्वारंटाइन वगैरह रहते हैं उनके लिए गाइडलाइन निर्देशिका दी है, चार हज़ार निर्देशिका दी है और मास्क वितरण किया हुआ है समय समय पर। और भी ऐसी कई छोटी छोटी एक्टिविटियाँ किया, जैसे हम खालसा की फौज और अपना ग्रुप के साथ में मिलकर हम फ्रूट प्रोवाइड करवा रहे हैं जहाँ जहाँ पे खालसा और अपना ग्रुप लोग जो कर रहे हैं वहाँ पर, और हमारे लेवल पे भी हम जो जो चीज़ें हो सकती हैं रोटरी क्लब के लेवल पे हम वो सब प्रयास कर रहे हैं। अभी रोटरी क्लब के माध्यम से हमारा एक रोटरी पॉलीक्लिनिक भी खुला हुआ है मोतीपुरे में, जो सतत सेवाएं दे रहा है, जिससे कि कई लोगों का वहीं पर इलाज हो जाता है उस एरिए का। और जो शाम को चार बजे से खुलता है, आठ बजे तक खुलता है और वो बहुत अच्छे से सेवाएं देते हैं। तो उस संजय नगर, इंदिरा नगर और मोतीपुरे के पूरे एरिए को कवर करते हैं। और भी हम बहुत छोटे छोटे ऐसे कार्यक्रम करते रह रहे हैं जिनसे कि रोटरी क्लब अपनी तरफ से जो भी होता है वो करने के पूरे प्रयास करता है।
अनिल जी, आपने सही कहा, कोरोना काल में सबसे बड़ी सेवा मानवता की थी। और आप जो बता रहे हैं कि आपने एक पॉलीक्लिनिक खोला है, हम लोगों ने भी जाकर के उसे देखा है, बहुत ही अच्छी सेवाएं निःशुल्क रूप से वहाँ दी जा रही है। कई बीमारियाँ वहाँ पे डायग्नोज भी की जा रही हैं, जो कि निःशुल्क जांचों की व्यवस्था भी दी जा रही है, जो इस आर्थिक रूप से पिछड़े और कमज़ोर क्षेत्र के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण और सहयोगी कार्य है आपका। हमारे साथ राजू चावला जी यहाँ उपस्थित हैं, जो कि लंबे समय से समाज सेवा से जुड़े रहे हैं और उन्होंने एक सेवा को लेकर के एक यहाँ पर एक मिसाल कायम की है खालसा की फौज के माध्यम से। सेवादार हैं वो खालसा की फौज के। और पिछले कोरोना काल, जब कोरोना महामारी की शुरुआत हुई थी, उस दौरान एकदम से ये जो विपदा आ पड़ी थी, तब लोगों को समझ नहीं पड़ा था कि हम क्या करें क्या ना करें। और जो मजदूर और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग था, आदिवासी बहुल क्षेत्र, इस क्षेत्र में जो भी यहाँ आते थे खरगोन में इलाज के लिए, वो बुरी तरह से टूटे हुए लोग थे। उनको उस समय सहायता और सहयोग की ज़रूरत थी, भोजन से लेकर के हर प्रकार की ज़रूरत थी। और खालसा की फौज ने पिछली कोरोना महामारी में तिरपन दिन सतत भोजन की व्यवस्था कराई, उनकी अन्य व्यवस्थाओं के लिए भी उनको उन्होंने सलाह दी, उनको वहाँ तक ले जा करके छोड़ा। आज फिर छियालीस सैंतालीस दिन हो चुके हैं और लगातार खालसा की फौज जो है अपनी सेवाएं दे रही हैं। राजू जी, कैसा महसूस होता है मानवता की सेवा करते हुए, और आप क्या क्या आवश्यकताएं समझते हैं इस क्षेत्र में जो होना चाहिए?
मानवता की सेवा करने के लिए वाहेगुरु जी ने हमें जिन सिद्धांतों को लेकर के उपदेश दिए में, हमारे गुरु ग्रंथ साहब जी में उल्लेख है, उन चीज़ों का अनुसरण करते हुए हमने पिछले लॉकडाउन में जन सहयोग से बहुत सारी सेवाएं देने का उपराला किया, जिसमें परमात्मा ने हमको बहुत हद तक सफल भी किया। हमने जहां तिरपन दिनों तक पिछले लॉकडाउन में हर गरीब तबके तक खाना पहुंचाने का कार्य किया, हर क्षेत्र में दूर दूर तक जाकर हमारे सेवादारों ने सेवा की। ये सब हमारे सेवादार और हमारी टीम के माध्यम से ही हम उस कार्य में सफल हो पाए थे। और वर्तमान दौर में अपना प्यारा व्हाट्सएप ग्रुप परिवार और खालसा की फौज और रोटरी क्लब के सहयोग से हम लोग आज छियालीस दिन से लगातार सेवाएं देते आ रहे हैं। ये सारी सेवाएं हमें जन सहयोग के माध्यम से हम संचालित कर पा रहे हैं और इसमें हमें नगर के नागरिकों का अथा अथा सहयोग प्राप्त हो रहा है।
बीच में राजू चावला जी आपको रोकना चाहूँगा, इस कोरोना काल में ही राजू चावला जी के परिवार से उनके कुछ अजीज़ नहीं रहे, हम संवेदना प्रकट करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने अपनों को खोया, लेकिन सेवा से कदम पीछे नहीं हटे। जी हाँ,
बहुत अच्छी बात कही। पिछले वर्ष जब ये लॉकडाउन चालू हुआ था चौबीस मार्च को, पच्चीस मार्च को मेरे पिताजी का जन्मदिन होता था। उनने कहा था बेटा ये सेवा चालू कर, जो भी पैसा लगे किसी से मांगना मत, घर से लेके जाना और सेवा करना। इस बार दुखद ये रहा कि सत्रह अप्रैल को मेरी माँ का देहावसान हुआ, उसके पहले नौ अप्रैल को मेरे चाचा जी का निधन हुआ। उसके बावजूद जो चावला परिवार की एक सेवा करने का संकल्प है, जो हमारे गुरु महाराजा ने हमको उपदेश दे रखा है, उसके अनुसार हमने इस सेवा के दौर में सहयोग देना और जो भी हम कर सकते थे वो सब सेवाएं देने का कार्य जारी जारी रखा है। और आगे भी भविष्य में जो भी हमसे परमात्मा के माध्यम से सेवाएं हो पाएगी, हम उसको देने के लिए सदैव तत्पर रहेंगे।
चावला जी, मैं आपसे ये भी जानना चाह रहा था, जैसे कि आपने जिक्र किया अभी स्वर्गीय मनमोहन सिंह चावला, जो कि इस क्षेत्र ही नहीं प्रदेश की एक नामचीन हस्ती थे, उन्होंने अपने जीवन में अनेकों समाज सेवा के कार्य किए और जो रोटरी क्लब का निःशुल्क वहाँ पर एक डायग्नोस सेंटर, एक स्वास्थ्य परीक्षण केंद्र खोला गया है जो सतत कोरोना में सेवा दे रहा है, वो उन्हीं के हाथ के उन्हीं के द्वारा उद्घाटन किया गया था। उसका अंतिम मैं समझता हूँ वो एक उद्घाटन था उनके द्वारा। तो उन्होंने जाते जाते भी सेवा की एक मिसाल कायम की और बहुत ही अच्छा काम किया। हम सभी क्षेत्रवासी उनके हमेशा कृतज्ञ रहेंगे, उनकी सेवाओं के आभारी रहेंगे। एक बहुत ही अच्छी शख्सियत को हमने खोया और ये हमारे लिए लंबे समय तक एक दुखद अवसर रहेगा, एक दुखद त्रासदी रहेगी आदरणीय चावला साहब का जाना। राजू चावला जी, मैं ये भी जानना चाहूँगा कि कोरोना काल में हमने जो स्वास्थ्य सेवाएं देखी, आप उनसे काफ़ी नज़दीक से रहे, काफ़ी दुखी लोग जो थे, जो जिनके पास ज़रूरतें थी, ऐसे ज़रूरतमंद आपको निरंतर मिलते रहे, उनकी ज़रूरतों को भी आपने सुना पहचाना, शक्ति अनुसार आपने उनकी मदद भी की। लेकिन आप इस कोरोना काल में अब जो देख रहे हैं, जैसे अभी एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना का मुद्दा उठा है, तो और कौन कौन सी ऐसी व्यवस्थाएं होना चाहिए ताकि हम कभी आगे और कोई लहर आती है, जैसे कि बताया जा रहा है तीसरी लहर, चौथी लहर, बच्चों पे भी अभी इसका कुछ आंशिक प्रकोप बताया जा रहा है, तो हम किस प्रकार से इससे जूझ सकते हैं, लड़ सकते हैं?
देखिए, वर्तमान जो परिस्थितियां बनी, एकदम इतना शासन को भी आभास नहीं था कि इस संक्रमण का दौर इतना फैल जाएगा। उसके बावजूद जो है कि मैं जिला प्रशासन को, चिकित्सा क्षेत्र के लोगों को बधाई दूंगा। उसमें निजी चिकित्सालय भी खरगोन के मैं सम्मिलित मानता हूं कि जिन्होंने बेहद अच्छे तरीके से इस समस्या का मिलजुल के निराकरण करने में हम लोगों ने एक दृढ़ संकल्प के साथ उस चीज़ से उभरे हैं। और जहाँ तक कोरोना काल में बहुत सारी ऐसी विपदा आई थी हम सबके ऊपर, लेकिन खरगोन के तमाम समाज सेवी ऐसे लोग हैं जिन्होंने, किसी ने ऑक्सीजन गैस, किसी ने भोजन की सेवा, हर आदमी ने अलग अलग प्रकार की सेवा देकर के इस संक्रमण के दौर से हमको उभारा है। आने वाला वक्त हमारे लिए मेडिकल कॉलेज का जो एक संकल्प खरगोन नगर के नागरिक लेके चल रहे हैं, उस संकल्प में मैं भी उनके साथ हूँ, हर संघर्ष में उनके साथ हूँ। खरगोन में बिल्कुल मेडिकल कॉलेज होना चाहिए, खरगोन जिला मुख्यालय खरगोन पर ही होना चाहिए। और उसके लिए जब भी संघर्ष समिति को, इस आंदोलन को मेरी जिस रूप में जरूरत होगी, तन मन धन से मैं तीनों रूप में सदैव अपनी सेवाएं देने के तत्पर हूँ।
आ, हमारे बीच उपस्थित अनिल रघुवंशी जी पेशे से चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं।
इतने व्यस्ततम कार्य के बावजूद भी वो सेवा के लिए समय निकालते हैं और खरगोन नगर में जो जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज स्थापना को लेकर आंदोलन चल रहा है उसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। अनिल जी, आज की स्थिति में जो मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर संघर्ष चल रहा है वो किस स्थिति में, कहाँ तक पहुँचा है और आगे इसमें किन प्रयासों की आवश्यकता है?
बहुत अच्छी बात बताई आपने, मेडिकल कॉलेज की बात निकाली आपने। मैं पहले तो आपको भी बधाई देना चाहूँगा इसमें कि आप भी बधाई के पात्र हैं कि आपने ये इस तरीके का प्रयास चालू किया है जो शहर के लोगों के साथ में आप कर रहे हैं। रही बात मेडिकल कॉलेज को चालू करने की और जो प्रयास किए जा रहे हैं, पूर्व में जो भी हुआ है सभी ने जैसे भी किया हो कि महेश्वर चले गया मेडिकल कॉलेज की बड़वानी हो रहा है, लेकिन अभी जो प्रयास सब लोग मिलके कर रहे हैं, जो इसमें एस डब्ल्यू चैनल का भी जो बात कर रहे हैं अपन, ऐसे प्रयास सब पूरी खरगोन की जनता को करने पड़ेंगे ताकि पूर्व पूर्व में जो गलतियां हुई हैं उनको नहीं दोहराया जाए और खरगोन में मेडिकल कॉलेज आए। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण अभी जो कोरोना काल में हुआ है पांडे जी, कि खंडवा में मेडिकल कॉलेज होने की वजह से एक एक हजार रेमडेसिविर पहुंच जाते थे, खरगोन को एक सौ चालीस। ये आपदा प्रबंधन में बात हुई है, वो उसके हिसाब से मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो खरगोन में एक सौ बीस एक सौ चालीस रेमडेसिविर आ पाते थे और खंडवा में केवल इसलिए वहाँ मिल रहे थे, मेडिकल कॉलेज है भैया, इसलिए वहाँ एक हज़ार ऑक्सीजन की सुविधाएं वहाँ ज़्यादा, खंडवा में ज़्यादा हो रही, जहाँ मेडिकल कॉलेजेस हैं वहाँ पे ज़्यादा सुविधाएं उपलब्ध हो रही थी बजाय जहाँ नहीं है। आज हमको इतना इस इतना दर्द हुआ इस बात के लिए कि हमारे खरगोन में मेडिकल कॉलेज नहीं था, इस वजह से हमको रेमडेसिविर इंजेक्शन जो संजीवनी था पूरे कोरोना काल में वो हमको उपलब्ध नहीं हो पाया। इसका दर्द है कि मेडिकल कॉलेज नहीं था। अगर मेडिकल कॉलेज आ गया तो हम आगे आने वाले समय में अगर ऐसी कोई भी स्थिति परिस्थितियां बनती हैं तो हम उनसे मुकाबला कर पाएंगे और स्वास्थ्य का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही अच्छे तरीके से डेवलप हो पाएगा। इसमें मैं एक बात और जोड़ना चाहूँगा कि खरगोन में अगर मेडिकल कॉलेज आता है तो मैं ये मानता हूं कि मिनिमम पाँच सौ, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट भी हूं तो इसमें एक इकोनॉमिक भी जोड़ के बता रहा हूं आपको पांडे जी, कि खरगोन में अगर हर साल पाँच सौ बच्चे अगर रहने आ गए, मेडिकल कॉलेज में आ गए, तो मिनिमम टेन थाउजेंड का एक्सपेंसेस मान लीजिए आप, पाँच करोड़ रुपए करीब करीब होंगे मेरे हिसाब से। पाँच करोड़ रुपए अगर हर साल खर्चा होता है, हर महीने का खर्चा खरगोन में होता है, तो आप समझ लीजिए। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण बैक में बताता हूँ। एन टी पी सी के लोग जब यहाँ रहने आए थे तो मेरे पड़ोस के मकान का किराया दस हज़ार रुपये हो गया था, जिसको आज की तारीख में उनकी कॉलोनी खुद की बन गई तो वहाँ पाँच हज़ार रुपये में भी नहीं कोई पूछ, इससे पहले भी नहीं कोई पूछ। लेकिन बड़े प्रोजेक्ट्स, बड़े उद्योग होते हैं तो उनकी क्या स्थिति बनती है, ये आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो मेडिकल कॉलेज खरगोन में होना चाहिए। इसमें मेरे से भी जो बन पड़ता है हम लोग पूरे प्रयास करते हैं। हालांकि हम लोग ऐसे फ्रंट में नहीं ज़्यादातर रहते हैं तो हमारी प्रयास, लेकिन हम भी पूरे प्रयास कर रहे हैं इसमें कि मेडिकल कॉलेज खरगोन में आए और उसमें हम सब लोग भागीदार बन सके।
khargone मेडिकल काॅलेज के लिए जो इच्छा शक्ति का आपने प्रदर्शन किया उसी की ही ज़रूरत है। और इसके पहले आप जैसा कि आपने बताया कि ये इच्छा शक्ति की कमजोरी के कारण ही हथेली पर रखे हुए दो मेडिकल कॉलेज खरगोन से स्थानांतरित होकर अन्य जगहों पर चले गए। तीसरी बार फिर एक अवसर मिला है और इस अवसर को किसी भी कीमत पर जिला मुख्यालय की जनता छोड़ना नहीं चाहती इस जिले के के भलाई के लिए, क्योंकि आपने सही बताया कि अगर आज एक कोई बड़ा स्ट्रक्चर स्थापित होता है जिला मुख्यालय पर तो उससे रोजगार, व्यापार, कई प्रकार की यहाँ पे प्रगति होना है।
मिला है।
जैसे कि आपने बताया बोरावा कॉलेज, ये हमारे सामने उदाहरण है कि पी सी ओ संचालक जो थे आज उन्होंने एक अच्छी, उसकी कमाई से अच्छी इमारतें खड़ी कर दी, अपने छोटे मोटे काम धंधे उन्होंने स्थापित कर लिए।
हाँ हाँ बोला
तो निसंदेह क्षेत्र के लिए ये एक सौगात होगी और इस सौगात को इस बार खरगोन जिला मुख्यालय की जनता ने ये ठाना है कि इस बार तो इसको छोड़ने को किसी भी हालत में तैयार नहीं है। उसी का एक उदाहरण है संघर्ष समिति और आंदोलन। लेकिन राजू चावला जी, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ये संघर्ष समिति जो है, इसके आज की स्थिति में अगर हम देख रहे हैं तो इसके कई सिरे हैं और वह हर सिरा अपनी इच्छा से आगे बढ़ते जा रहा है, कार्य कर रहा है। कहीं ना कहीं इस स्थिति में जो संघर्ष है वो डिरेल नहीं हो रहा है,
आ, बिल्कुल मैं सहमत हूँ आपकी इस बात से। उदाहरण कल का ही है। कल हमारे कुछ मित्रों ने ज्ञापन दिया, लेकिन वो ज्ञापन देने गए, एक स्थान पर मैं मौजूद था, अनिल भाई भी मौजूद थे, लेकिन हमको पता नहीं था ज्ञापन किस उद्देश्य के लिए दिया जा रहा है। हमें यह है कि संघर्ष समिति में जो एक कोई भी कोई काम कर रहा है तो बता
एक समन्वय समन्वय की कमी।
एक समन्वय।
दे कि आज राजीव चावला फलाना काम करने जा रहा है और उसके साथ अनिल पांडे और अनिल रघुवंशी जी और पच्चीस लोग दूसरे जा रहे हैं, प्रोटोकॉल का ध्यान रखते हुए, मास्क लगा करके, सैनिटाइज करते हुए अपने आप को।
हाँ हाँ जा रहे हैं।
तो ये हमको पहले अपने संघर्ष समिति के जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें दर्शाना होना चाहिए कि आज फलाना आदमी फलाना काम कर रहा है और सदस्यों को उसकी जानकारी लगे, जिससे कि वो इस प्रकार की कोई ऐसी गतिविधि ना हो जिससे कि न चाहते हम कहीं अपना नुकसान कर बैठे। और जहाँ तक मेरा बात मानना है कि इसमें राजनीतिक दृढ़ शक्ता भी अनिवार्य रूप से होना चाहिए। आज भाजपा की केंद्र में सरकार है, मध्यप्रदेश में भाजपा की सरकार है और सांसद हमारे पास यहाँ का है और राज्यसभा सांसद भी यहाँ का मिला हुआ है, तो क्यों ना इनके माध्यम से हम तत्काल यहाँ पर खरगोन मेडिकल कॉलेज की सुविधा उपलब्ध कराने की बात इनके माध्यम से करें। अगर भोपाल को डेलीगेट चलना चाहे, प्रधानमंत्री से मिलने के लिए कोई डेलीगेट चलना चाहे, उसके लिए जो भी खर्चा लगता है उसमें मैं सहयोग देने के लिए तैयार हूँ। यहाँ पर इच्छा शक्ति की बात होती है तो यहाँ पर हमको जो है कि खरगोन जिले की एक बहुत अच्छी बात है, <clears throat> कि कभी कोई जनहित का मुद्दा होता है तो कांग्रेस और भाजपा सब एक हो जाते हैं। और ये खरगोन की बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर कोई भाजपा या कोई कांग्रेसी नहीं रहता, सब कुछ समय के लिए तालमेल बिगड़ते हैं, लेकिन वापसी हमारे तालमेल बहुत अच्छे बने रहते हैं। खरगोन जिले के लिए एक बहुत सौहार्द वाली बात है ये। और जहाँ तक खरगोन जिले के विधायकों की बात है, पांच विधायकों ने चिट्ठी दे दी है संघर्ष समिति को, मेरी जानकारी में। इससे ज़्यादा हमारे लिए और क्या खुशी की बात होगी। हम जल्द से जल्द कॉलेज को लाने का प्रयास करें। और अगर मान लो, मेरा एक व्यक्तिगत मानना है कि हम मेडिकल कॉलेज को खरगोन लाने में शासकीय तौर पर विफल हो जाते हैं अगर, तो चावला परिवार की ओर से एक मेडिकल कॉलेज डालने के लिए मैं प्रयास करूंगा। चूंकि मुझे इसकी बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन मैं चाहूँगा जो जनप्रतिनिधि और जो क्षेत्र के इस बारे में जानकार हैं वो हमें जानकारी उपलब्ध कराएं, जिससे कि जल्द से जल्द पहले तो हम शासकीय मेडिकल कॉलेज लेके आएँ, अगर उसमें हम लाने में कहीं विफल हो जाते हैं तो मैं इस दिशा में चावला परिवार के साथ आगे बढ़ने के लिए सदैव तत्पर हूँ।
आपने अच्छी बात कही, लेकिन इस संघर्ष में जो एक बड़ा जन आंदोलन खड़ा होता दिखाई दे रहा है, एक मजबूत जन आंदोलन खड़ा होता दिखाई दे रहा है, बहुत लंबा एक वक्फा गुजर गया, उसके बाद एक कोई आंदोलन खर, खरगोन में जन आंदोलन खड़ा होता दिखाई दे रहा है, ये बहुत खुशी की बात भी है। लेकिन अत्यधिक प्रसन्नता या अत्यधिक मजबूती का एहसास हम तभी कर सकते हैं जब उसमें अनुशासन और समन्वय हो, एक रूपता हो, एक विचारधारा हो। विचारधारा एक है लेकिन उसका जो क्रियान्वयन हो रहा है वो अलग अलग प्रकार से हो रहा है और इसको लेकर हम कार्यक्रम के अगले हिस्से में भी चर्चा करेंगे।
वो अलग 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 अलग
इस वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए S W twenty four news Madhyapradesh.
Netaji हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
मैं संकल्प लेता हूँ मैं संकल्प लेता हूँ कि मैं मेरा अधिकार खरगोन नगर में मेडिकल कॉलेज लेकर रहूंगा और अपनी बुलंद आवाज भोपाल और दिल्ली तक पहुंचा के रहूंगा। मैं मेरा हक खरगोन में मेडिकल कॉलेज लेके रहूंगा, लेके रहूंगा।
मैं सी ए अनिल रघुवंशी संकल्प लेता हूं कि मेडिकल कॉलेज खरगोन जिला मुख्यालय पर आए, इसके लिए जो भी प्रयास, जैसे भी प्रयास बन पड़ेंगे, मैं अपने प्रयासों में कोई कमी नहीं रखूंगा और ये मेरा हक भी है। और मैंने अभी जैसे बोला था कि ये मेरा खुद के लिए हो रहा है, ये मेडिकल कॉलेज आएगा तो मेरे लिए, मेरे खरगोन के लिए, मेरे परिवार के लिए आएगा और मैं इसके लिए पूरे प्रयास करूंगा।
Khargone जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना हमारा हक है और हम इसे लेकर रहेंगे।
मैं पवन कुशवाहा यह संकल्प लेता हूं कि जिला मुख्यालय खरगोन पर मेडिकल कॉलेज स्थापित हो। इसके लिए मैं आज यह संकल्प लेता हूं कि मैं मेरा संपूर्ण योगदान दूंगा।
सभी को नमस्कार। मैं डॉक्टर लवेश राठौर खरगोन में मेडिकल कॉलेज को लेकर जो एक जन आंदोलन उठा है, मैं उसमें अपनी सहभागिता रखूंगा और मैं साथ ही साथ ये संकल्प लेता हूं कि खरगोन को मेडिकल कॉलेज की सौगात मिले, उसके लिए तन मन धन से सदैव तैयार रहूंगा। जय हिंद।
खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज खुले खुले ही नहीं खुलेगा, इसके लिए खरगोन शहर की पूरी जनता संकल्पित है और मैं भी व्यक्तिगत रूप से संकल्पित हूँ कि इस कॉलेज के लिए जो भी तन मन धन से मेरा सहयोग बनेगा वो मैं देने के लिए हमेशा तत्पर हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
नेताजी हाजिर हो कार्यक्रम में ब्रेक के बाद आप सभी दर्शकों का हम पुनः स्वागत करते हैं। हमारी चर्चा खरगोन मेडिकल कॉलेज की जिला मुख्यालय पर स्थापना को लेकर जारी है। बहुत से विचार आपको सुनने को मिले और काफ़ी सकारात्मक विचार हैं, कई सारी उलझनें दूर करने वाले ये विचार हैं। अगर इन पर विचार किया जाए तो संघर्ष समिति को एक सकारात्मक और साफ रास्ता दिखाई देगा जो कि सफलता की ओर बढ़ रहा है। हमारे कार्यक्रम में उपस्थित अनिल रघुवंशी जी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि संघर्ष अच्छी एक रूपरेखा तैयार हुई है, काफ़ी रफ्तार से भी बढ़ रहा है, लेकिन कोरोना के कारण ये थोड़ी सी रफ्तार धीमी है। और जैसा कि ब्रेक के पहले मैंने आपसे ये चर्चा की कि इस संघर्ष में समन्वय और कहीं कहीं टूटता अनुशासन दिखाई दे रहा है। ऊंचे इरादे हैं, ठोस इरादे हैं, लेकिन ये समन्वय और अनुशासन की कमी कहीं इस आंदोलन को धीमा ना कर दे, फीका ना कर दे। क्या आप क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात बोली। ऐसा
इसमें फिर रोकना चाहूँगा आपको कि अभी जो बात चल रही कि इसको लेकर के हम शीर्ष राजनीतिक नेतृत्व के पास जाएं, उनसे हम अपील करें कि वो इसके लिए स्वीकृति दें, लेकिन ये डिसाइड नहीं हो पा रहा है कि कौन दल जाएगा, कब जाएगा, कोई सूचना नहीं है। जिसकी इच्छा हो रही वो जा रहे हैं, आवेदन दे रहे हैं, और उसके बाद में ये सारी बातें हो रही। जैसा अभी राजू जी ने बताया कि इसके लिए पूर्व निर्धारित करना पड़ेगा कि कौन जाएगा, कब जाएंगे, कैसे जाएंगे, किस प्रकार के पत्र लेकर के जाएंगे। तो मैं वही बता रहा हूँ कि समन्वय, अनुशासन, ये कमी कहीं फीका ना कर दे।
बिल्कुल बिल्कुल। आप एक ये अगर मेडिकल कॉलेज के संबंध में अगर सब लोगों ने समझ, देखिए अभी जैसे राजू भैया ने बताया कि यहाँ खरगोन में अगर कोई जनहित की भावना होती है, कोई काम होता है, तो यहाँ कांग्रेस बीजेपी का मामला नहीं होता है। इस मामले में मेरा भी बहुत अच्छा अनुभव रहा है। अभी आप इसमें जैसे मैंने हमारे रवि जोशी जी विधायक साहब हैं, उनसे आदरणीय विधायक साहब से कोई बार बात की तो उन्होंने भी बहुत अच्छा सहयोग किया। ऐसे ही प्रशासन के साथ भी कोई बात की। अभी क्या समझ में आ रहा है कि केवल एक व्हाट्सएप, मैं मैं ऐसा सोचता हूं, बाकी क्या लोग कर रहे हैं मेरे को नहीं मालूम। अभी एक व्हाट्सएप ग्रुप बन गया है मेडिकल कॉलेज के संबंध में और उस पर सारी चर्चाएं हो रही है, उसकी एक टीम बन गई। अब कोई कांग्रेस की तरफ से बात करता है, कोई बीजेपी की तरफ से, लेकिन मेरा एक ऐसा पूरा निवेदन है आपके माध्यम से कि इनके पूरे समन्वय से एक टीम बनाई जाए कि कौन प्रशासनिक पहल करेगा, कौन राजनीतिक लोगों से मिलेगा, कौन क्या करेगा, कि कलेक्टर मैडम किसे, इसकी पूरी पहले एक प्रोसेस समझ ली जाए कि भाई एक्चुअल में प्रोसेस क्या है। कि अपन सब बोल रहे हैं, जैसे मैंने भी बोल दिया मेडिकल कॉलेज खुल जाना चाहिए, भाई साहब ने बोल दिया खुल जाना चाहिए, सब हम सब बोल रहे हैं वैसा ही जैसे कि पूर्व में रेल के लिए बोला करते थे कि रेल हो जाए, रेल का प्रोजेक्ट बन जाए, ये हो जाए, कहाँ हुआ क्या हुआ नहीं मालूम। लेकिन मेरे आपके माध्यम से ये सभी लोगों से निवेदन भी रहेगा कि इस प्रोजेक्ट को सीरियसली लेके, काफ़ी लोग सीरियस भी हैं, लेकिन सब लोग आपस में समन्वय करें, कहाँ से क्या प्रोसेस होती है। C M H O office health department में सी एम एच ओ साहब से मिलें, कलेक्टर मैडम से मिलें, उसका भोपाल में क्या प्रक्रिया है, ऊपर इंदौर दिल्ली में क्या प्रक्रिया है, इनकी पूरी एक टीम बनाई जानी चाहिए। चाहे उसमें बीजेपी के लोग हैं, कांग्रेस के लोग हैं, कुछ शहर के प्रबुद्ध लोग हैं, इसमें सब लोगों को मिलाया जाना चाहिए और उसकी प्रक्रिया का फॉलोअप इन बड़े लोगों के द्वारा किया जाना। जैसे हमारे विधायक साहब हैं, बीजेपी के कुछ लोग हैं, ये सब लोग भी एक एक कमांडिंग टीम भी बने,
हाँ, समाज से भी बुद्धिजीवी वर्ग भी आ गया है, उनको भी जोड़ा जाए इससे।
वो भी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इसमें ऐसा मिला के पूरी एक टीम और इस काम को अंतिम उस तक ले जाया जाए और खरगोन के मुख्यालय, जिला मुख्यालय पे मेडिकल कॉलेज लाया जाना चाहिए।
जी हाँ जी।
इस प्रक्रिया को समझना बहुत ही निहायत ही जरूरी है।
हमने भी राजू चावला जी इसको लेकर के एक यहीं पे डिबेट हो रही थी, उस समय हमने संघर्ष समिति से जुड़े लोग ही थे, उनको भी कहा था कि आप विषय विशेषज्ञ जो हैं उनको फ्रंट लाइन में रखें। जैसे आपके यहाँ डॉक्टर रमेश नीमा हैं जो पूर्व सी एम एच ओ हैं और काफ़ी अनुभवी हैं और दो हज़ार दो से वो मेडिकल कॉलेज को लेकर के इस प्रक्रिया में वो पड़े हुए हैं और उसकी स्वीकृति को लेकर भी उन्होंने काफ़ी कुछ लिखा है आगे। तो आज ये ये जो अनुभव हैं, ये जो फ्रंट लाइन वॉरियर आज हम जिनको चिकित्सकों को बोल रहे हैं, हमारे यहाँ कई ऐसे रिटायर्ड सेवाभावी चिकित्सक हैं जो काफ़ी अनुभव रखते हैं इस क्षेत्र का, किस ढंग से इस लड़ाई को लड़ी जाए, कहाँ से ये सारी स्वीकृतियाँ होगी। हम सिर्फ फौरी तौर पे या हवा हवाई रूप से अगर चर्चा करें, जैसे कि अभी आ, मैं कहना नहीं चाहूँगा, अभी कुछ दिनों पहले भूमि को लेकर के एक उसी सोशल ग्रुप पे चर्चाएं चली थी कि भूमि कहाँ हो, कहाँ से ले लें, ये ले लें, वो ले लें, जबकि ये सारे स्वीकृति के बाद की चीज़ें हैं।
अगर हम ये समझते हैं कि इन चीज़ों को लेकर के हम बहुत आसान रूप से स्वीकृति ले लेंगे, तो जहाँ तक अभी ये प्रक्रियाएं होती रही हैं, इनके बारे में जो भी हमने जानकारी ली है, तो ये मुश्किल है। और ये शासन के द्वारा ही निर्धारित किया जाता है, जो सर्वे टीम होती है वही निर्धारित करती है कि उसको कौन सा स्थान उपयुक्त लगता है। ठीक है, हम एक संकेत दे सकते हैं, लेकिन आपने जो बताया अभी रघुवंशी जी और राजू चावला जी कि इसमें बहुत ज़रूरी है समन्वय और अनुशासन। जब ये दो रहेंगे तो ही हम इसमें सफलता प्राप्त कर कर पाएंगे। और आप लोगों ने भी अभी जो बात कही, ये ये एक शुभकामनाएं वाली बात है। ये आपके विचार वो हैं जो संघर्ष समिति को काफ़ी काम देंगे, ताकि आने वाले समय में इस प्रकार की कोई रुकावट इस मुहिम को डेंट डेंट न कर पाए।
प्रभावित नहीं।
इसलिए ज़रूरी है कि आज से ही संभलें, और काफ़ी संभल के भी चल रहे हैं, क्योंकि इसमें जो वरिष्ठ पत्रकार हैं, कुछ राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हैं, कुछ समाज से क्षेत्र से जुड़े हैं, अगर कोई ऐसी चीज़ होती है तो वो तत्काल अनुशासन का डंडा भी चला रहे हैं सोशल मीडिया पर, और साथ ही वो इस चीज़ को लेकर के हिदायतें भी देते रहते हैं कि अनुशासन कहीं भंग ना हो। लेकिन फिर भी काफ़ी ध्यान रखने की ज़रूरत है। राजू चावला जी, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि शहर की जो जनता है, जैसे अभी रेल की बात की गई, हमने कहा कि रेल आएगी रेल आएगी रेल आएगी आएगी। मैं समझता हूँ कि कम से कम तीन दशक तो हो ही चुके हैं ये चर्चा चलते हुए। पूर्व उप मुख्यमंत्री दिवंगत श्री सुभाष यादव जी के समय से ये चर्चाएं चल रही है और अभी भी चल रही है, अभी भी कुछ सर्वे हो रहे हैं, ये हो रहा है, लेकिन खरगोन अभी भी बताया जा रहा है कि खरगोन जिला मुख्यालय रेल से अछूता रहेगा, क्योंकि जो जिस हिसाब से सर्वे किया जा रहा है उसमें खरगोन का कहीं अभी उल्लेख फिलहाल में तो नहीं है। आगे जो होगा सो होगा, संभावनाएं हैं, विश्वास दिलाया जा रहा है। इसी पर उसका का और इसको लेकर के कोई जन आंदोलन खड़ा नहीं हुआ। उसका कारण यही रहा कि इस क्षेत्र की जनता को जो अग्रज थे, जो नेतृत्व करता थे, ये समझा नहीं पाए कि रेल हमारे लिए ज़रूरी क्यों है, ये जंक्शन हमको क्या फ़ायदा देगा। आज भी मेडिकल कॉलेज की स्थापना की हम मांग तो कर रहे हैं, लेकिन आम जनता जिसको हम जन आंदोलन का नाम देकर सड़कों तक बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या ऐसा कोई संघर्ष संघर्ष समिति के द्वारा से ऐसा कोई पत्र आम जनता को प्रेषित नहीं किया जाए जिससे ये पता लगे उनको कि आखिर ये हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, भावी पीढ़ी के लिए क्यों ज़रूरी है? और इसके कोई प्रयास फिलहाल में देखने को नहीं मिले हैं, जो है अखबार और मीडिया के माध्यम से ही हुआ।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी एक बात कही कि हमें एक जन आंदोलन जनता के साथ खड़ा करना होगा। वो जन आंदोलन हमारी खरगोन की बात भोपाल तक जाए, भोपाल से बात हमारी दिल्ली तक जाए। हमारे जन आंदोलन की शक्ति के साथ हमें तैयार करना होगा और पूरी अनुशासन के साथ।
हमें अनुशासन के साथ खरगोन जिले के तमाम जनप्रतिनिधियों के साथ मिलके, सांसद के साथ मिलके, राज्यसभा सांसद के साथ मिलके भोपाल में मुख्यमंत्री से एक डेलीगेट ने मिलना चाहिए, अपनी बात खरगोन नगर के लिए उन्होंने रखना चाहिए और वहाँ से अगर हमारी बात पूरी ना हो तो वही डेलीगेट और खरगोन नगर के चुनिंदा नागरिक एक संघर्ष समिति के नाम से, संघर्ष समिति के माध्यम से दिल्ली के लिए अप्रोच करें, प्रधानमंत्री महोदय से मिलें और जो स्वास्थ्य मंत्री उनसे मिलें और खरगोन मुख्यालय पर ही क्यों कॉलेज होना चाहिए इस बात को बेहतरीन तरीके से रखें, जिससे कि हम जल्द से जल्द एक सुचारू रूप से यहाँ पर व्यवस्थित रूप से कॉलेज का कार्य प्रारंभ कर सकें, उस दिशा में स्वीकृति प्राप्त कर सकें। हमें कोई भी काम करना है तो हमारे जनप्रतिनिधियों के अनुशंसा के बगैर मेरा मानना है व्यक्तिगत तौर से हम कुछ शायद नहीं कर पाएंगे। हमें जन आंदोलन के माध्यम से अपने जनप्रतिनिधियों को तब मजबूत कर देना होगा कि हमारी बात को लेके भोपाल तक जाएं, भोपाल से दिल्ली तक जाएं और इसके लिए हमें इस खरगोन का नहीं, खरगोन जिले के माध्यम से जन आंदोलन करना होगा, नागरिकों के माध्यम से, जो अपनी बात उनके जनप्रतिनिधि को बोले, जनप्रतिनिधि इस मामले में पक्का हो जाए कि यार अब इन लोगों की बात सुन के मेरे को खरगोन में कॉलेज डलाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर कार्य करना ही पड़ेगा, नहीं तो आगामी चुनाव में ये जनता मेरे साथ क्या करेगी, क्या मुझे वापस चुनेगी या नहीं चुनेगी, उस बात के लिए उसको अभी से विवश करना होगा। और बहुत अच्छी बात है कि मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज जी मामा जो कहलाते हैं, भांजा भांजों की बात सुनेंगे, ऐसा मुझे यकीन है अगर हम अपनी बात प्रभावी ढंग से वहां तक पहुंचा देंगे तो।
राजू चावला जी, सही कहा आपने, ये समय साफ साफ गोई का है। इस समय आप पर्दे के पीछे छिप करके अगर कोई भी बयान देते हैं तो वो संघर्ष समिति या खरगोन में मेडिकल कॉलेज की स्थापना के लिए कतई स्वीकार्य नहीं होगा या कतई मददगार नहीं होगा। इसलिए जो भी है आज की तारीख में आपको राजनीति, आपको अपने स्वार्थ और किसी भी सरोकार को छोड़ के सिर्फ एक ही सरोकार बनाना पड़ेगा कि खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना हो। रघुवंशी जी, फिलहाल में हम ये जो संघर्ष समिति के जो भी कार्य देख रहे हैं या आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन मैं आप फिर वही सवाल कर रहा हूँ कि आम जनता को इस संघर्ष समिति से सीधे जोड़ने के लिए, उन तक ये पहुँचाने के लिए कि आखिर ये ये सुविधा हमारे यहाँ क्यों ज़रूरी है। सिर्फ कोरोना काल में रेमडेसिविर या ऑक्सीजन के लिए या डेढ़ सौ सौ डॉक्टरों की टीम के लिए ये ज़रूरी नहीं है, या स्वास्थ्य सेवाएं मिल जाए, बहुत सारी चीज़ें, जैसे आपने एक आर्थिक आंकड़ा भी बताया। तो क्या आम जनता को संघर्ष समिति जनता के नाम पत्र जारी करके उन उन सारे चीज़ों से अवगत नहीं करा सकती कि ये ये चीज़ें हैं? अगर ऐसा होता है तो मेरा मानना यह है कि इससे जनता दुगने जोश के साथ संघर्ष समिति की ओर देखेगी, उनके साथ जुड़ेगी। क्या समझते हैं?
जी बिल्कुल बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात बोली है, लेकिन
इससे मिलता जुलता कोई भी प्रयास किया जा सकता है।
हाँ बिल्कुल, देखिए ओवरऑल देखा जाए तो बात वहीं से मैं फिर से शुरू करता हूं कि एक पूरी कमेटी बनी जाए, पूरी चीज़ें बनाई जाए और वो जनता तक भी जाए, वो जनता के हर समाज के, हर हमारे पूरे जिले के कि कौन सा एरिया लगा हुआ है। हमको क्यों भगवानपुरा के विधायक साहब को क्या समझाना है, भगवानपुरा की जनता को क्या समझाना है, भिकन गांव के एरिया के क्या समझाना। मैं आपको इसमें एक छोटा सा वो देना चाहता हूँ कि अभी क्या हो रहा है कि जैसे हमारे खरगोन जिले का दुर्भाग्य कहें या इसको क्या कहें, आप इसको समझिएगा कि हमारा खरगोन जिले को तहसील वाइज और ब्लॉक वाइज अलग अलग देखा जाता है। जैसे महेश्वर, बड़वा, सनावत के लोग अपने अपने आप को थोड़ा सा कहीं ना कहीं अलग आ, मानते हैं कि भाई हम खरगोन जिले से उतने नहीं जुड़े हैं। अब देखिए दूसरा पहलू मैं आपको बताता हूं कि झिरनिया, भीकनगांव और बड़वा ये लोकसभा की सीट में खंडवा में जुड़ जाते हैं। तो मुझे कहीं ऐसा लगता है कि, और जैसे इधर बड़वानी, अब खरगोन बड़वानी का जुड़ जाता है संसदीय क्षेत्र में, तो बड़वानी वाले अपने लिए सोचने लगते हैं और इन रस्साकसी में, राजनीतिक रस्साकसी में या जो भी रहे कहें, उसमें खरगोन जिला मुख्यालय हमेशा कहीं ना कहीं छूट जाता है।
इस तरह
जैसे कि अब इसी में देख लीजिए ना, मेडिकल कॉलेज में महेश्वर में अगर अपने विजय लक्ष्मी साधो मैडम थी तो उन्होंने महेश्वर के लिए प्रयास किया, उनका प्रयास बुरा नहीं है कि महेश्वर के लिए नहीं करना चाहिए। मेरा ये कहना है कि ये प्रयास खरगोन जिले मुख्यालय के लिए होना चाहिए था। तो हमारे मुख्यालय पे ऐसा कोई दमदारी के साथ हमारी बात को रख नहीं पाता है कि हमारा, क्योंकि क्या लगता है कि खरगोन जिले का कोई एक नेता ऐसा जो इस बात को उठा ले कि नहीं हमारा पूरे खरगोन जिले में क्या फायदा हुआ। हमारे जो भी जितने भी लोग हैं, मुझे ऐसा लगता है सब अलग अलग अपनी बातें रखते हैं। महेश्वर वाले अलग, बड़वा वाले अलग रखते हैं, भीकनगांव वाले सोचते हैं कि हमारा खंडवा से जुड़ा, बड़वानी वाले सोचते हैं। शायद मेरे को ऐसा लगता है कि इस राजनीतिक रस्साकसी में जो कॉलेज, मेडिकल कॉलेज खरगोन जिला मुख्यालय पे होना चाहिए, इस बात को पूरी जनता तक हमारे लोग पहुंचा नहीं पाए। इसमें एक संघर्ष समिति जो बनी है ये पूरी तरीके से सबको कन्विंस करे कि साहब खरगोन जिला मुख्यालय पर क्यों जरूरत है इस सबको। इसमें मैं अपना भी, अगर मेरा भी जहां कोई सहयोग बन पड़ता है या मैं होता है तो मैं देने को मैं भी पूरी तरीके से तत्पर हूं, तैयार हूं, जहां भी जो भी काम हो सकता है।
S W twenty four news का भी यही एक विचार रहा है कि जब हम सफलता के आखिरी चरण में पहुंचते हैं तो उत्सुकता और अत्यंत जो प्रसन्नता होती है, कहीं ना कहीं वो कदमों को थोड़ा सा लड़खड़ा देती है या गलत जगह कदम रख जाते हैं। हम इसीलिए चाहते हैं कि संघर्ष समिति आपके इन विचारों से, यहाँ आने वाले हमारे कार्यक्रम में जो भी अतिथि हैं उनकी सलाह, उनके विचारों को ध्यान में रख के, उन पर विचार करके ऐसा मजबूत संगठन, ऐसा मजबूत सुघड़ एक संगठन तैयार करें ताकि सफलता कहीं भी हमसे छिटक के दूर ना जा पाए। ये सार्थक चर्चाएं जो हैं हम इसी प्रकार से हमारे चैनलों पे आगे भी जारी रखेंगे। मैं कार्यक्रम के अंत में राजू चावला जी आपसे जानना चाहूँगा कि इसको लेकर के आपका एक संकल्प क्या है?
संकल्प संकल्प के रूप में केवल मैं यही कहना चाहूँगा कि हम प्रतिदिन अपने ईश्वर से भी प्रार्थना करें, अरदास करें कि हमें खरगोन नगर की इस सुविधा से जल्द से जल्द सुविधा उपलब्ध करा सके और इसमें हमारे जो भी जनप्रतिनिधि लोग हैं वो सच्चे मन से हमारे खरगोन नगर में कॉलेज डालने के लिए संकल्प लें। मेरा यही मात्र एक संकल्प होगा कि उनको भी सद्बुद्धि मिले कि खरगोन नगर में कॉलेज स्थापना के लिए वो पुरजोर प्रयास करें और खरगोन नगर के तमाम नागरिकों के, खरगोन जिले के तमाम नागरिकों की भावनाओं का सम्मान करते हुए इस दिशा में जल्द से जल्द सोचें। यही मेरा एकमात्र संकल्प है वर्तमान में।
अनिल जी, आप क्या संकल्प दोहराना चाहेंगे इस सफलता को लेकर?
मैं इस संकल्प में ये बोला बोलना चाहूँगा कि एक इसमें एक बात जोड़ना चाहता हूँ कि हमारा, जैसे कोई बोलते हैं कि ये मेडिकल कॉलेज किसके लिए आ रहा है, हमारे लिए आ रहा है। हम ऐसा नहीं है, हमारे लिए नहीं आ रहा है। अगर ये संकल्प लिया जाए कि ये मेडिकल कॉलेज मेरे लिए आ रहा है, मेरे मेरे लिए, जब तक मेरी जिम्मेदारी नहीं बनेगी कि ये मेडिकल कॉलेज मेरे लिए आ रहा है, तब तक ये मेडिकल कॉलेज नहीं आ पाएगा। अगर हमने ये सब सोचते रहे कि हमारे लिए आ रहा है, हमारे में हमारी जिम्मेदारियां हम दूसरों पे डालने की प्रयास करते रहते हैं, हमारा नहीं है, मेरा कॉलेज आ रहा है, मेरे खरगोन के लिए कॉलेज आ रहा है, मुझे फायदा होगा। जब तक हम ये बात को स्वीकार नहीं करेंगे, जब तक ये लोगों तक नहीं पहुंचा पाएंगे, तब तक हम ये नहीं कर पाए। तो मैं आज संकल्प ये ले लेता हूं कि ये मेडिकल कॉलेज मेरे लिए आ रहा है, मेरे खरगोन के लिए आ रहा है, मेरे परिवार के लिए आ रहा है, तब हम जाके इसमें सफल होंगे। और ये मैं संकल्प लेता हूं कि ये मेरे लिए ही आ रहा है मेडिकल कॉलेज।
बहुत अच्छी बात कही। शहर के हर नागरिक को ये समझना होगा, ये संकल्प लेना होगा कि ये मेडिकल कॉलेज उसके लिए आ रहा है और इस मेडिकल कॉलेज के लिए उसी को संघर्ष करना है। जब तक हम इस संघर्ष में अपनी भूमिका तय नहीं करेंगे, हर नागरिक अपनी भूमिका तय नहीं करेगा, तब तक ये संघर्ष वो मजबूती नहीं पकड़ पाएगा जो मजबूती इसे चाहिए। लेकिन धीरे धीरे जो संख्या बल बढ़ते जा रहा है, जो लोगों के विचार आ रहे हैं, एक बड़ा विचार समूह इकट्ठा हो रहा है और उस सकारात्मकता की ओर ले जा रहा है, जहां पर खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल मेडिकल कॉलेज की स्थापना संभव होती नजर आ रही है। क्योंकि राजनीतिक दल, सामाजिक हर वर्ग, समाज का हर वर्ग प्रतिदिन इससे जुड़ता जा रहा है और यह संघर्ष एक बड़ा जन आंदोलन का रूप लेता जा रहा है। हमारी भी शुभकामना है कि आ, ये बहुत जल्द सफल हो और राजनीति में बैठे जो पक्ष विपक्ष के लोग हैं उनको बहुत जल्दी ये सुध आए, बहुत जल्दी ये सद्ज्ञान आए कि तत्काल खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज स्थापना की घोषणा कर दी जाए। आज के कार्यक्रम में शामिल हम दोनों अतिथियों का चैनल की ओर से आभार व्यक्त करते हैं। ये चर्चाएं आने वाले समय में भी जारी रहेगी कुछ नई शख्सियतों के साथ, लेकिन मुद्दा वही रहेगा, खरगोन शहर में मेडिकल कॉलेज की स्थापना। अब मुझे आज्ञा दीजिए, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
नेताजी हाजिर हो।
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।